Hey everybody, welcome you all to Mission Competition. मैं राहुल गुप्ता आपसे का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा लुसेंट सीरीज़ चल रहा है और हमने प्रीवियसली वन टू ट्वेंटी तक और ट्वेंटी वन टू थर्टी तक ये पेजेस हमने करवा रखे हैं। अगर आपने ये सीरीज़ हमारा नहीं देखा है, जाके ज़रूर देखें। फिफ्टी क्वेश्चंस का हमारा सीरीज़ आता है और आज भी हम फिफ्टी क्वेश्चंस आपके लिए लेके आए हैं और आज का जो सीरीज़ है वो होगा page number thirty one to forty, right. तो चलिए बिना देरी के आज का हम ये सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मेहरानगढ़ किला का निर्माण दिल्ली में करवाया, ये कथन शेरशाह के संदर्भ में गलत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number two. Question number two कह रहा है शेरशाह की लगान व्यवस्था थी। करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, रैयतवाड़ी। तो शेरशाह ने जो है रैयतवाड़ी लगान व्यवस्था लागू कर रखी थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री, हल्दी घाटी का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, अकबर और महाराणा प्रताप, इन दोनों के बीच में हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। आपका इस क्वेश्चन से रिलेटेड होमवर्क ये है कि आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि किस ईयर में, किस सन में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हल्दी घाटी का ये युद्ध लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, अकबर किस चिश्ती संत का अनुयायी था? करेक्ट आंसर है option number C, Sheikh Salim Chishti. Sheikh Salim Chishti का अकबर अनुयायी था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में अकबर के संरक्षक बैरम खां की हत्या किसने किया था? करेक्ट आंसर है option number A, Mubarak Khan. तो मुबारक खां ने बैरम खां का हत्या किया था। अब यहाँ बात समझने वाली ये है कि हम 50 क्वेश्चंस को डील कर रहे हैं, इसलिए हम फटाफट से इसमें सिर्फ आंसर्स देख रहे हैं, हम इस रिलेटेड डिटेल को कवर नहीं कर रहे हैं। जैसा कि आप लोगों को पहले से ही होमवर्क दिया जाता है, तो आप, आपने I hope 31 to page number 40 तक पढ़ लिया होगा। और आपने पढ़ लिया है तो इससे रिलेटेड मेरे को डिटेल बताने की जरूरत नहीं है। अगर आपने वो नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ सबसे पहले लुसेंट में बुक, पे, लुसेंट बुक में जाकर पेज नंबर 31 टू 40 पढ़ें, तब जाके आके सॉल्व करें, तो आपको इसको सॉल्व करने में बहुत मजा आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली किस मुगल शासक के शासनकाल में प्रचलित था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अकबर के समय में राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली जो है, ये मुगल शासक जो है अकबर, इसके टाइम में राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली ये जो है काफ़ी इसके टाइम में प्रचलन में था, काफ़ी प्रचलित ये था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन मिलान गलत है? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, जजिया कर की समाप्ति सोलह सौ पंद्रह सौ तिरसठ में। तो ये यहाँ पे मिलान गलत है, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह सौ तिरसठ ये गलत है। बाकी यहाँ दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ ये करेक्ट है, दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बिरासी ये करेक्ट है, और अकबर को हरम दल से मुक्ति ये पंद्रह सौ बासठ ये भी करेक्ट है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट, अकबर गुजरात विजय के उपलक्ष्य में निम्न में से किसका निर्माण करवाया था?
करेक्ट आंसर है हमारा बुलंद दरवाजा। तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने बुलंद दरवाजा को यादगार के रूप में इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, नूरजहां निम्न में से किसकी पुत्री थी? करेक्ट आंसर है मिर्जा गयास बेग। तो मिर्जा गयास बेग इनकी बेटी थी नूरजहां। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से किस मुगल का, मुगल शासक के शासनकाल में चित्रकला अपनी चरमोत्कर्ष पर था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जहांगीर। तो जहांगीर के शासनकाल में जो है चित्रकला जो है अपने बिल्कुल पीक पे था, चरमोत्कर्ष पे था। और जहांगीर के शासनकाल को जो है ना क्लासिक एरा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, हॉकिंस एवं सर थॉमस रो किसके शासनकाल में भारत आए थे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जहांगीर के शासनकाल में हॉकिंस और थॉमस रो ये लोग भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेजी व्यक्ति कौन था? करेक्ट आंसर है option number D Ralph Finch. ठीक है, रॉल्फ फिंच ये किसके अकबर के दरबार में आने वाला सबसे पहला अंग्रेज था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सोलह सौ अंठावन ईस्वी में दारा एवं औरंगजेब के बीच निम्न में से कौन सा युद्ध हुआ था? दारा यानी कि दारा शिकोह की बात की जा रही है यहाँ पे। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए धर्मट का युद्ध। इनके बीच में पंद्रह सोलह सौ अंठावन में धर्मट का युद्ध दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लें, सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या निम्न में से किसने करवाया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब ने। तो सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने करवाया था। इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो आपके लिए होमवर्क है कि तेग बहादुर सिखों के कौन से नंबर के गुरु थे, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से किसके साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? करेक्ट आंसर है हमारा option number B Shahjahan. Shahjahan ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली की ओर स्थानांतरित की थी, यानी कि शिफ्ट किया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, उपनिषदों का फारसी अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी शाहजहां के शासनकाल में उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। किसने किया था यह बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Question number seventeen, Shah Buland Iqbal king of lofty fortune के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है, दारा शिकोह। तो दारा शिकोह को शाह बुलंद इकबाल यानी किंग ऑफ लॉफ्टी फॉर्चून ये भी कह के बुलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, मुगलकालीन अर्थव्यवस्था का आधार का रुपया था।
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चांदी। तो मुगल कालीन अर्थव्यवस्था का जो आधार है चांदी का रुपया जो है अर्थव्यवस्था का आधार मुगल काल में था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन नंबर 19, जहांगीर ने सवार पद में दो अस्पा एवं सिंह अस्पा की व्यवस्था की, यह पद सर्वप्रथम किसने दिया था? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, महावत खां। तो महावत खां के शासनकाल में इसने अपने किंगडम में दो अस्पा और सिंह अस्पा इस, ये पद्धति का निर्माण किया था। दो अस्पा और सिंह अस्पा क्या है, आई थिंक आपने ये पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है तो मेरे को जरूर बताएं, मैं इस पर एक डिटेल video बनाऊंगा, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, मुगल काल में निम्नलिखित में से किस महिला ने ऐतिहासिक विवरण लिखे हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गुलबदन बेगम। तो गुलबदन बेगम ने मुगल काल में निम्नलिखित में से बिल्कुल ऐतिहासिक विवरण लिखा है और गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया कौन सा बुक है यह आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने आना सिक्के का प्रचलन करवाया? करेक्ट आंसर है शाहजहां। शाहजहां ने आना सिक्के का प्रचलन इसने ही करवाया था। ये वीवीआई क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरंजामी प्रथा का संबंध किससे है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भू मराठा राजव्यवस्था से। तो भू, अ, मराठा राजव्यवस्था में ये जो है सरंजामी प्रथा इसी में ये प्रचलन में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन नंबर 23, शिवाजी के अष्टप्रधान में विदेश मंत्री कहलाते थे, क्या कहलाते थे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सुमंत। तो शिवाजी के अष्टप्रधान में जो विदेश मंत्री थे वो सुमंत कहलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। क्वेश्चन नंबर 24, शिवाजी ने मुगल व्यापारिक केंद्र सूरत को पहली बार कब लूटा था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1664 में शिवाजी ने मुगल व्यापारिक केंद्र सूरत को सबसे पहली बार लूटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने संधि की थी? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जयसिंह के साथ सेनापति शिवाजी ने, जयसिंह ये सेनापति था, इसके साथ इन्होंने ये संधि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। किस वायसराय के शासनकाल में टीपू सुल्तान मारा गया? वीवीआई क्वेश्चन है, इसको आप लोग नोट कर लें। करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Lord Wellesley. Lord Wellesley के काल में टीपू सुल्तान जो है ये मारा गया युद्ध करते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 27, किस एक्ट के तहत बंगाल गवर्नर को अंग्रेजी क्षेत्र का गवर्नर जनरल कहा गया? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, regulating act 1773।
ठीक है, 1773 के तहत बंगाल के गवर्नर को अंग्रेजी क्षेत्र का गवर्नर जनरल कहा गया। इससे पहले बंगाल, मद्रास और बम्बई ये तीनों प्रेसिडेंसी में अलग-अलग गवर्नर होते थे। 1773 से इस पद को गवर्नर जनरल का नाम दिया गया। बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा और बाकी मद्रास और बम्बई वाले को सिर्फ और सिर्फ गवर्नर कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, हैदर अली की मृत्यु हुई थी कब? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, second Anglo Mysore युद्ध के समय। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 29, थोड़ा सा इसको फिट कर दूं स्क्रीन में, बहुत बढ़िया। चलिए, हाँ जी, तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1 और 3। तो पहला कथन क्या बोल रहा है? प्रथम आंग्ला मैसूर युद्ध मद्रास की संधि से समाप्त हुआ, सही बात है। और तीसरा यहाँ ये बोल रहा है तृतीय आंग्ला मैसूर युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि से समाप्त हुआ, ये भी करेक्ट आंसर है। और इस समय टीपू सुल्तान शासक था, ठीक है, ये भी करेक्ट है। सेकंड में क्या बोल रहा है? द्वितीय आंग्ला मैसूर युद्ध सालाबाई की संधि से समाप्त हुआ, ये बिल्कुल ही रॉन्ग है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर 1 और 3 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर 30, गुलरिखी गुलमुखी लिपि की शुरुआत निम्न में से किस सिख गुरु ने करवाया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गुरु अंगद ने गुरुमुखी लिपि का जो है इन्होंने ही शुरुआत करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर 31, किसके समय में मराठा नाचीज हो गया और पेशवा वास्तविक शासक बन गया? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बालाजी बाजीराव। ये जो हैं उस समय पेशवा थे और इन्हीं के टाइम में पेशवा जो पद है ये वंशानुगत हो गया, यानी हेरिडेटरी हो गया। इसके बाद जो पेशवा का पुत्र होगा वही पेशवा बनेगा, ऐसा हो गया था। ठीक है, तो बालाजी बाजीराव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 32, प्रथम आंग्ला मराठा युद्ध सत्रह सौ बिरासी निम्न में से किस संधि द्वारा समाप्त हुआ? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सालाबाई की संधि। तो प्रथम मराठा आंग्ला युद्ध ये सत्रह सौ बिरासी में सालाबाई के संधि के द्वारा इसको समाप्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 33, पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ खोली थी? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोचीन में। ठीक है, तो पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली थी। किस ईयर में खोली थी ये आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर 33 के लिए आपके लिए क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों ने अपनी व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली, किस ईयर में खोली ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 34, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी 1616। ठीक है, तो यहाँ पे ये गलत है। बाकी पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ चौदह सौ अंठानवे में आई, करेक्ट। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ में आ गई, correct. Dutch East India company सोलह सौ दो में आई, करेक्ट। और फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी कम कब आई ये आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 35, झलकी की संधि किसके सा, किसके किसके मध्य हुआ था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद के निजाम और बालाजी बाजीराव के बीच में झलकी की संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, अब्दुल समद किस मुगल शासक के प्रसिद्ध चित्रकार थे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अकबर। तो अब्दुल समद जो है मुगल शासक अकबर के समय में ये अब्दुल समद ये बहुत ही प्रसिद्ध चित्रकार उस समय हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 37, किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? करेक्ट आंसर है option number B, Guru Gobind Singh. तो गुरु गोविंद सिंह जी ने फारसी में जफरनामा का इजाद किया था, इसका रचना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, किस गवर्नर के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शाह आलम द्वितीय द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिए गए थे? करेक्ट आंसर है option number D, Lord Clive. तो लॉर्ड क्लाइव के काल में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो गवर्नर है शाह आलम सेकंड ने, इन्होंने बंगाल, बिहार और उड़ीसा का दीवानी इनको दिया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 39, किस शहर की नींव, कलकत्ता शहर की नींव किसने रखा था? करेक्ट आंसर है हमारा option number C, George Charnock. तो जॉर्ज चार्नॉक ने कलकत्ता शहर का नींव इन्होंने रखा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 40, प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर है option number C, West Bengal. West Bengal में प्लासी का जो है युद्ध मैदान ये अवस्थित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41 हम देख लेते हैं। बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? करेक्ट आंसर है मीर कासिम। तो बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब मीर कासिम था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? करेक्ट आंसर है हमारा option number D, Lord Canning तृतीय आंग्ला मराठा युद्ध, ये सुमेलित नहीं है। आपके लिए 42 में रिलेटेड जो आपके लिए क्वेश्चन है वो ये है कि जब तृतीय आंग्ला मराठा युद्ध हुआ उस समय कौन था गवर्नर जनरल? फटाफट से अपना कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 43, 1784 में किसने the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की? करेक्ट आंसर है option number A, Sir William Jones. Sir William Jones ने सत्रह सौ चौरासी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना इन्होंने की थी। और ये बताएं सत्रह सौ चौरासी में बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 44, भारत में नागरिक सेवा का जनक निम्न में से किस वायसराय को माना जाता है? करेक्ट आंसर है हमारा option number B, Lord Cornwallis. Lord Cornwallis को भारत में नागरिक सेवा यानी सिविल सर्विसेज का जनक माना जाता है। और आपके लिए क्वेश्चन ये है कि सिविल सर्विसेज की शुरुआत भारत में कब से हुई थी? फटाफट से अपना जरूर कमेंट में अपना आंसर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45, भारत में पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन किसने किया था?
करेक्ट आंसर है हमारा option number A James Hicky. James Hicky ने सबसे पहला, भारत का सबसे पहला पत्र, समाचार पत्र द बंगाल गजट का इन्होंने ही प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत में व्यापार संबंध स्थापित करने वाले थे कौन? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाली, पोर्टुगीज। ठीक है, तो पोर्टुगीज सबसे पहले मध्यकालीन में यानी मिडिल, मिडाइवल टाइम में ये सबसे पहले ऐसे थे जो भारत के साथ इन्होंने व्यापार संबंध स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 47, मयूर सिंहासन किस मुगल बादशाह के ने करवाया था, बनवाया था, आप ये भी बोल सकते हो। करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी शाहजहां। तो शाहजहां ने मयूर सिंहासन शाहजहां ने ही बनवाया था, जिसको तख्ते ताउस भी कहा जाता था और इसी में कोहिनूर हीरा भी जड़ा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, किस युद्ध में सिराजुद्दौला रॉबर्ट क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा परास्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 49, नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल शासक कौन था? करेक्ट आंसर हमारा मोहम्मद शाह। तो नादिर शाह के आक्रमण के समय मोहम्मद शाह जो है ये क्या था? मुगल शासक मोहम्मद शाह था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, बर्क द्वारा किस वायसराय के ऊपर महाभियोग लगाया गया था? करेक्ट आंसर है हमारा वॉरेन हेस्टिंग। तो बर्क द्वारा वॉरेन हेस्टिंग के ऊपर महाभियोग लगाया गया था। तो दोस्तों ये था हमारा 50 क्वेश्चंस का lucent में पेज नंबर 31 से 40 तक का सीरीज, ये सेट। उम्मीद करता हूँ ये video आप लोगों को पसंद आई है। video अगर पसंद आई है तो video को लाइक करें, video को ज़्यादा शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हमारे वीडियोस को आप शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक भी पहुंचाएं ताकि और भी बच्चे इस सीरीज़ को देख सकें। और आपको अगर होमवर्क सीरीज़ में हमारे साथ सम्मिलित होना है, अगर आपको lucent से रिलेटेड हमारे होमवर्क चाहिए हर रोज़, तो आप हर रोज़ रात साढ़े आठ बजे हमारे साथ लाइव सेशन में जुड़ सकते हो, जहां आपको lucent के लिए होमवर्क दिए जाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा से मिलते हैं नेक्स्ट lucent के सेशन में। Till then take care, bye bye and God bless you all.